हेलो फ्रेंड, फिर मैं आ गई अपना एक नया प्लांट लेकर आपके सामने। ये प्लांट जो आपको स्क्रीन में दिखाई दे रहा है वो है Dianthus. आप मेरे गार्डन के Dianthus के कलर देखिए, कितने खूबसूरत कलर है मेरे गार्डन के Dianthus के। तो आज मैं ए टू जेड Dianthus की Dianthus प्लांट की केयर कैसे करेंगे, उसको कैसी मिट्टी चाहिए, धूप की रिक्वायरमेंट कितनी है, पानी कितना चाहिए, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में दूंगी। और Dianthus को मरने से भी कैसे बचाएं। Dianthus हालांकि सीजनल प्लांट है, फिर भी उसको हम दूसरे सीज़न तक भी बचा के किस तरह से रखें, ये सारी जानकारी मैं आप लोगों को इस वीडियो में देने वाली हूँ। इसके लिए आप शुरू से आखिरी तक मेरे वीडियो में बने रहें। मुझ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो उसको प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और मैं मेरे मेरे चैनल की ग्रोथ में मेरा साथ दीजिए। Dianthus सन लविंग प्लांट है, इसलिए इसको छः से आठ घंटे की धूप में रखें। अच्छी धूप मिलेगी तो वो अच्छी फ्लावरिंग भी करेगा और इसकी ग्रोथ भी अच्छी होगी। पानी की बात करें तो जब तक इसकी दो इंच की मिट्टी सूख नहीं जाती तब तक इसमें पानी ना दें। ज़्यादा पानी से भी इसकी जड़ें सड़ जाती हैं। और जब पानी डालें तो देख लें कि ड्रेनेज होल से पानी निकल रहा है कि नहीं। मट्टी इसको अल्कलाइन सॉइल पसंद है और एसिडिक सॉइल में इसकी ग्रोथ में बहुत मुश्किल आती है। ज़्यादातर गमलों की मिट्टी एसिडिक होती है, तो उसको हमको अल्कलाइन बनाने के लिए लकड़ी की राख, इस इसमें कैल्शियम कैल्शियम कार्बोनेट होता है, इसको गमले के हिसाब से एक चम्मच डाल दें, जिससे आपकी मिट्टी अल्कलाइन बनी बन जाएगी और प्लांट की ग्रोथ अच्छी होगी। इसको हम बीज से लगा सकते हैं, कटिंग से लगा सकते हैं और जड़ से लगा सकते हैं, जैसा हम नर्सरी से लाते हैं। ये कटिंग से लगा हुआ प्लांट है।
पंद्रह दिन में इसमें फ्लावरिंग होने लगी। Dianthus की पिंचिंग बहुत ज़रूरी है। इसमें एक जब हम पिंचिंग करेंगे, इन डेड हेडिंग करेंगे तो इसकी नीचे से दूसरी लेयर से फ्लावरिंग होने लगेगी। अगर इसको ऐसे ही छोड़ देंगे तो तुरंत ये सीड पॉड बनाना शुरू कर देते हैं और धीरे धीरे हमारा प्लांट मर जाता है। ठंड में और गर्मी में तो अच्छी तरह से सरवाइव कर लेता है, लेकिन बारिश में इसको लगातार बारिश होने से फंगस लग जाता है और प्लांट मर जाता है। इसलिए बारिश में इसको बहुत ध्यान देना ज़रूरी है। इस तरह से आप अपने Dianthus को दूसरे सीज़न तक भी बचा सकते हैं।